So guys welcome back to our channel dynamic techno. दोस्तों आज की इस वीडियो पर हम जानेंगे अपना कंप्यूटर को windows 7 से windows 10 को कैसे आपको अपग्रेड करना है। पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। बस मैं आपको इतना रिक्वेस्ट करना चाहूंगा दोस्तों, वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। जो भी मेथड होगा दोस्तों अपना कंप्यूटर पर आपको सक्सेसफुली अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों अपना कंप्यूटर भी windows 10 अपग्रेड हो जाएगा। चलिए दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस आपको देखने के लिए मिलेगा, मैं स्क्रीन पर आ चुका हूं। सबसे पहले दोस्तों अपना विंडो अपडेट आपको चेक करना है अपना कंप्यूटर का। कोई भी अपडेट अगर आपको मिला होगा तो दोस्तों आपको अपना कंप्यूटर को अप टू डेट करना है। तो अपडेट को चेक करने के लिए दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं स्टार्ट बटन पर क्लिक कर लेता हूँ। देन यहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों विंडो अपडेट, आपको सर्च करना है, विंडो अपडेट आ जाएगा। देन इसमें मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा चेक फॉर अपडेट पर आपको क्लिक करना है। You can see check for update पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कोई भी एरर आपको आ जाता है, आपको यहाँ पर कोई भी एरर देखने के लिए मिलता है तो क्या करना है दोस्तों, आपको इसको एग्जिट करना है। एग्जिट करने के बाद दोस्तों आपको फिर से स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसमें लिखना है आपको सर्विस। सर्विस लिखने के बाद दोस्तों ये आ जाएगा, इसमें देख यहाँ पे क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना कंप्यूटर का जितना भी सर्विस होता है वो आ जाएगा। देन यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आपको देखने के लिए मिलेगा। देन दोस्तों यहाँ पे एक सर्विस आपको फाइंड करना है, विंडो इवेंट कलेक्टर का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा सर्विस। इसमें आपको राइट क्लिक करके आपको प्रॉपर्टीज पर चले जाना है। देन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों स्टार्टअप टाइप पर ये मैनुअल होगा, इसमें आपको क्लिक करके ऑटोमेटिक करना है। ऑटोमेटिक करके दोस्तों यहाँ पे स्टार्ट पर क्लिक करना है। यू कैन सी मैं स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद अप्लाई पर क्लिक करके ओके पर क्लिक करूंगा। यू कैन सी ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे और एक ऑप्शन यानी कि सर्विस मिलेगा विंडो इवेंट लॉग। इसमें राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पर चले जाके ये भी मैनुअल होगा, इसमें आपको ऑटोमेटिक करना है। देन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये स्टार्ट ऑटोमेटिक हो चुका है। देन अप्लाई करके मैं ओके कर लूंगा। देन दोस्तों आपको फाइंड करना है और एक service window update. You can see window update पर आपको राइट क्लिक करके आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज पर चले जाना है, या फिर आपको डबल क्लिक करने के बाद एक विंडो पॉपअप आ जाएगा। इसमें दोस्तों आपको स्टार्टअप टाइप पर ये मैनुअल होगा या फिर डिसेबल होगा, तो आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक कर लेना है। ऑटोमेटिक करके दोस्तों आपको यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करना है, ठीक है। अप्लाई पर क्लिक करके ये जो स्टार्ट का ऑप्शन होता है वो हाईलाइट हो जाएगा। हाईलाइट होने के बाद दोस्तों आपको स्टार्ट पर क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा सक्सेसफुली होने के बाद आपको ओके पर क्लिक करके इसको क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा अगेन आपको यहाँ पर स्टार्ट बटन पर क्लिक करके आपको विंडो अपडेट लिखना है। विंडो अपडेट लिखने के बाद विंडो अपडेट पर आपको क्लिक करना है। देन चेक फॉर अपडेट पर क्लिक करने के बाद जब आपका कंप्यूटर में जितना भी अपडेट अगर आपको मिला होगा तो आपको यहाँ पर अपडेट कर लेना है, सक्सेसफुली हो जाएगा अपडेट। देन आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। तो चलिए मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करके यहाँ पर इसको मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। मैक्सिमाइज करने के बाद आपको सर्च बार पर टाइप करना है windows 10, यानी कि दोस्तों आपको मीडिया क्रिएशन टूल आपको डाउनलोड करना है। windows 10 लिखने के बाद एंटर प्रेस करता हूँ। देन यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा टॉप में दोस्तों आपको यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट का जो ऑफिशियल साइट होता है वो यहाँ पे आ जाएगा, तो इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऐसा कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यू कैन सी यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट windows 10 इंस्टॉलेशन मीडिया का ऑप्शन आपको मिलेगा।
देन नीचे दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड टूल नाउ का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, डाउनलोड टूल नाउ पर आपको क्लिक करना है। डाउनलोड टूल नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा जो मीडिया क्रिएशन टूल होता है अपना कंप्यूटर पर डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। यू कैन सी, चलिए मैं हिस्ट्री पर दिखा देता हूँ। डाउनलोड हिस्ट्री पर शो इन फोल्डर करने के बाद इसको मैं राइट क्लिक करके कट करके यहाँ पर मैं डेस्कटॉप पर मैं पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। आपको भी डेस्कटॉप पर पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा ये आ चुका है। देन आपको फिर से दोस्तों आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउजर पर चले आकर इस टैब को मैं क्लोज कर लेता हूँ। देन यहाँ पे आपको अगेन यहाँ पे सर्च करना है, इसमें लिखना है दोस्तों आपको विंडो अपडेट 1.1 TLS आपको लिखना है। देखने के लिए मिलेगा एज इट इज़ आपको लिखना है दोस्तों। लिखने के बाद आपको एंटर करना है। चलिए मैं एंटर कर लेता हूँ। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का जो अपडेट एनेबल TLS होता है वो ओपन हो जाएगा, यानी कि साइट आ जाएगा। तो इसमें आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं अभी यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऐसा कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। यू कैन सी यहाँ पर आने के बाद दोस्तों थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। तो चलिए मैं स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। देन आपको मेथड वन पर विंडो अपडेट का ऑप्शन मिलेगा और मेथड टू पर माइक्रोसॉफ्ट अपडेट कैटलॉग का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट अपडेट कैटलॉग का जो एक लिंक आपको देखने के लिए मिलेगा इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद जो विंडो पेज होता है दोस्तों यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्चर का आपको यहाँ पर पेज देखने के लिए मिलेगा। तो अपना कंप्यूटर के लिए कौन सा पेज चाहिए तो आपको कैसे चेक करना है, आपको मिनिमाइज करने के बाद अपना कंप्यूटर पर दोस्तों आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके आपको यहाँ पर प्रॉपर्टीज पर चले जाना है। प्रॉपर्टीज पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे सिस्टम टाइप पर दोस्तों आपको देखना है आपका कौन सा बीट है। सिस्टम टाइप आपको चेक करना है आपका कौन सा बीट है, आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि मेरा 64 बीट ऑपरेटिंग सिस्टम है, आपको ऐसे चेक करना है। चेक करने के बाद चलिए इसको मैं क्लोज करके क्रोम ब्राउजर पर आने के बाद नीचे से दो नंबर आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों 64 बीट का पैच आपको यहाँ पर मिल जाएगा। डाउनलोड पर क्लिक करके दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा एक लिंक, इसमें आपको राइट क्लिक करना है, देन सेव लिंक एज पर क्लिक करना है। सेव एज लिंक पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा अपना कंप्यूटर पर यह सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। जो भी आपका पाथ है दोस्तों आपको दे देना है, जैसे कि मैं अभी डेस्कटॉप पर सेव कर लेता हूं। देन आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों ये सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका है। देन आपको क्या करना है दोस्तों, आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करने के बाद रजिस्ट्री इन्फॉर्मेशन का आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, एक आपको सेक्शन मिलेगा। इसमें दोस्तों आपको इजी फिक्स का एक आपको ई फाइल डाउनलोड करना है। इजी फिक्स पर आपको क्लिक करना है। इजी फिक्स पर क्लिक करने के बाद यू कैन सी यहाँ पर क्लिक हेयर पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। हेयर पर क्लिक करना है। हेयर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो इजी फिक्स होता है ई फाइल डाउनलोड हो जाएगा, पाथ दे देना है। देने के बाद आपको देखने के लिए मिलेगा, मैं शो इन फोल्डर करता हूँ, डाउनलोड का सेक्शन पर जाके इसको मैं कट करके अभी डेस्कटॉप पर मैं पेस्ट कर लूंगा, ठीक है। चलिए इसको भी मैं मिनिमाइज कर लेता हूं। देन इसमें राइट क्लिक करके मैं पेस्ट कर लूंगा। राइट क्लिक करके मैं अभी पेस्ट कर लूंगा। यू कैन सी मेरा अभी पेज भी आ चुका है, इजी फिक्स भी आ चुका है, मीडिया क्रिएशन टूल भी आ चुका है। देन अभी आपको क्या करना है दोस्तों, आपको इजी फिक्स पर राइट क्लिक करके आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है। इंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे रन का ऑप्शन आपको मिलेगा, रन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे जो भी टर्म एंड कंडीशन है दोस्तों एग्री पर चेक मार्क करके आपको नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद you can see easy fix अपना कंप्यूटर पर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। यू कैन सी यहाँ पर सक्सेसफुली मेरा ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो चुका है। देन दोस्तों आपको क्लोज कर लेना है, यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। चलिए मैं क्लोज कर लेता हूँ।
देन विंडो पैच पर आपको राइट क्लिक करके ओपन पर क्लिक करना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद अपना विंडो पर अपडेट को ये चेकिंग करेगा, ठीक है। देन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल हो चुका है कंप्लीट। देन मैं ओके करूंगा। अगर आपका नहीं हुआ है तो दोस्तों आपको येस का ऑप्शन आएगा, तो येस आपको कर लेना है, ठीक है। देन आपको मीडिया क्रिएशन टूल पर क्लिक करके राइट क्लिक करके आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। Then getting a few thing ready का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो आपको वेट करना है दोस्तों, आपको पेशेंस से ही करना है। और उसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं, अपना कंप्यूटर में दोस्तों आपको वाईफाई को कनेक्ट करने के बाद आपको पाँच से छः जी बी आपको लगेगा, इसमें आपको ये स्टोर करके रखना है डाटा को। You can see what to do you want to do आपको ऑप्शन मिलेगा, तो आपको ऑपरेट पीसी नाउ का ऑप्शन मिलेगा और create installation media, USB flash drive, DVD and ISO file का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो इसमें आप जब क्लिक करते हैं, कोई भी आईएसओ फाइल आप पेन ड्राइव में रखे हैं, बूटेबल पेन ड्राइव में, या फिर आपको कोई भी पहले से आईएसओ फाइल आप डाउनलोड करके रखे हैं, तो दोस्तों इसमें आपको इस ऑप्शन पर आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे आप चेंजेस वगैरह कर सकते हैं इसमें। देन आपको क्या करना है, फिर से आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिलता है दोनों ऑप्शन आपको मिलेगा, यूएसबी फ्लैश ड्राइव और एक आईएसओ फाइल का ऑप्शन आपको मिल जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आपको कोई भी फाइल नहीं है तो आपको यहाँ पर बैक चले आना है। चलिए अभी मैं बैक चले आता हूँ, कोई भी मेरे पास फाइल नहीं है। तो मैं बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, चलिए आपको दिखा देता हूँ मैं। फिर से बैक आने के बाद upgrade, okay upgrade this PC now पर आपको क्लिक करके यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। Then you can see download window 10 का जो यहाँ पर आईएसओ फाइल होता है दोस्तों, ये स्टार्टिंग हो जाएगा डाउनलोड अपना कंप्यूटर पर। इंस्टॉल पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉलिंग Windows 10 का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा और ये आपको यहाँ पर कंप्लीट होना चाहिए दोस्तों 100%। अब आपको वेट कर लेना है। वेट करने के बाद दोस्तों अपना कंप्यूटर ऑटोमेटिक रिस्टार्ट होने के बाद चलिए आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएगा। यू कैन सी यहाँ पर Windows 10 का जो लोगो, यहाँ लोगो आ चुका है, तो आपको वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये पूरी तरह से आपको यहाँ पर अपडेट चेक करेगा दोस्तों अपना कंप्यूटर पर। 100% होने के बाद दोस्तों यहाँ पर बीच बीच में क्या हो सकता है दोस्तों, अपना कंप्यूटर ऑटोमेटिक वो स्क्रीन यहाँ पर ऑफ होकर ऑन हो सकता है, तो उस टाइम पर आपको घबराना नहीं है, डरना नहीं है। देन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये यू कैन सी यहाँ पे आ चुका है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशन को आपको यहाँ पर एक्सेप्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जस्ट ए मोमेंट लिखा हुआ आने के बाद जो मेरा कंप्यूटर होता है वो पूरी तरह से अभी ओपन हो चुका है। Windows 7 से दोस्तों यहाँ पे Windows 10 अपग्रेड हो चुका है। चलिए दिखा देता हूँ दोस्तों, दिस पीसी पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज पर चले जाता हूँ। यू कैन सी दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जो मेरा एडिशन है Windows 10 प्रो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप कर लेना है कैसे आपको Windows 7 से Windows 10 को अपग्रेड करना है अपना कंप्यूटर को। पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर स्टेप बाय स्टेप बता दिया हूँ। ऑलराइट, गाइस आपने देख लिया कि कैसे अपना कंप्यूटर को windows 7 से windows 10 को आपको अपग्रेड करना है, पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करने के बाद आपका भी पूरी तरह से सक्सेसफुली हो जाएगा। अगर दोस्तों अपना windows 7 में आप मीडिया क्रिएशन टूल यूज करने के लिए जाते हैं, आपको एरर आ जाता है, तो आप डेडिकेटेड वीडियो में पहले से बना के रखा हूँ, उसका जो लिंक है आपको आई बटन में, एंड स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा है और भी ऐसे ऑसम वीडियो देखने के लिए dynamic techno चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता हूं मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon. जय हिंद।